हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Critical Study। आज का यह टॉपिक वर्तमान में कौन क्या है आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है Current Affairs के लिए। तो इससे जितने भी Current Affairs के important question बनेंगे वो उनसे realated फैक्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे न्यू अपडेट के साथ, ठीक है ना। तो वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, भारत के चौदहवें राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो भारत के चौदहवें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी बने हैं, यानी इस क्वेश्चन का right answer option A right होगा। ये हैं रामनाथ कोविंद जी। इनका जन्म कब हुआ है? तो इनका जन्म कब हुआ है? एक अक्टूबर 1945 को इनका जन्म हुआ है। कहाँ हुआ है? पौरख यूपी में, यानी उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। और इन्होंने 25 जुलाई 2017 में 25 जुलाई 2017 में भारत के चौदहवें प्रे, प्रेसिडेंट बने थे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति कौन है? तो भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। ये हैं एम वेंकैया नायडू जो भारत के तेरह तेरहवें राष्ट्रपति हैं। इनका जन्म एक जुलाई उन्नीस सौ उनचास को कब हुआ था? एक जुलाई उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, ठीक है ना। और इन्होंने 2017 में 2017 में ही तेरहवें वाइस प्रेसिडेंट बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है, भारत के पंद्रहवें मुख्य प्रधानमंत्री कौन हैं? तो इनको तो सभी कोई जानते जानते होंगे। भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने हैं, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। नरेंद्र मोदी जी का पूरा नाम क्या है? ये है नरेंद्र मोदी जी। इनका पूरा नाम क्या है? नरेंद्र दामोदर दास मोदी। इनका जन्म 17 सितंबर 1950 को 17 सितंबर 1950 को बड़नगर गुजरात में हुआ था, ठीक है ना। इन्होंने ये 2001 से 2001 से 14 के बीच कहाँ के सीएम थे? गुजरात के सीएम थे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौथा क्वेश्चन है, लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष सी ऑप्शन राइट होगा, ओम बिरला थे। ये हैं ओम बिरला जी। इनका जन्म 23 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को कहाँ हुआ था? कोटा में हुआ था उन्नीस सौ बासठ में। ये भारत के कौन से नंबर के लोकसभा अध्यक्ष है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ सकता है कि लोकसभा के सत्रहवें अध्यक्ष थे ओम बिरला। कौन से अध्यक्ष थे?
सत्रहवें अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पांचवा क्वेश्चन है, भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश एम वी रमना, यानी ए ऑप्शन राइट है। ये हैं एम वी रमना जी। इनका जन्म सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ था, उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है ना। और ये chief chief justice of India कौन से नंबर के थे? तो कौन से नंबर के थे? अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे M V Ramana ji. Next question है, मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सुशील चंद्रा। ये ऑप्शन राइट है। ये है सुशील चंद्रा। ये 1980 बैच के 1980 बैच के आईआरएस ऑफिसर हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सातवां क्वेश्चन है, भारत के वर्तमान सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा तुषार मेहता। ये हैं तु, तुषार मेहता जो भारत भारत के वर्तमान सॉलिसिटर जनरल हैं, तुषार मेहता जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आठवां क्वेश्चन है, भारत के महान्यायवादी कौन है? तो भारत के महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल, यानी ये ऑप्शन राइट होगा। ये हैं के के वेणुगोपाल जी जो भारत के न्यायवादी हैं, महान्यायवादी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नौवां क्वेश्चन है, वर्तमान के रक्षा मंत्री कौन है? तो वर्तमान के रक्षा मंत्री कौन है? Rajnath Singh, B option right होगा। ये है राजनाथ सिंह जो वर्तमान के रक्षा मंत्री हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दसवां क्वेश्चन है, वर्तमान में गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री कौन है? तो अमित शाह जी, यानी ये ऑप्शन राइट होगा। ये है अमित शाह जी जो वर्तमान में गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ग्यारहवां क्वेश्चन है, वर्तमान सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? तो कौन है आ, वर्तमान सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन जयराम गडकरी जी। तो ये हैं नितिन जयराम गडकरी जी जो वर्तमान में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बारहवां क्वेश्चन है, वर्तमान वित्त मंत्री और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री कौन है? तो कौन है? निर्मला सीतारमण। निर्मला सीतारमण, ये ऑप्शन राइट होगा। ये है निर्मला सीतारमण जी, ठीक है ना। इनका जन्म कब हुआ था? तो 27 मई उन्नीस को इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तेरहवां क्वेश्चन है, वर्तमान कृषि और किसान कल्याण मंत्री कौन है? तो नरेंद्र सिंह तोमर, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। ये है नरेंद्र सिंह तोमर जो वर्तमान में कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौदहवां क्वेश्चन है, भारत विदेश मंत्री कौन है? तो वर्तमान में विदेश मंत्री कौन है? तो डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। ये हैं डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर जो वर्तमान में विदेश मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पंद्रहवां क्वेश्चन है, वर्तमान जनजाति मामलों के मंत्री कौन है? तो अर्जुन मुंडा, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। ये हैं अर्जुन मुंडा, ठीक है ना, जो वर्तमान में जनजाति मामलों के मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सोलहवां क्वेश्चन है, वर्तमान महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन हैं? तो वर्तमान महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति जुबिन ईरानी, यानी ए ऑप्शन राइट होगा, ये हैं, ठीक है ना। तो ये हैं स्मृति जुबिन ईरानी जो कि वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सत्रहवां क्वेश्चन है, वर्तमान वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है? तो वर्तमान वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जी, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। ये हैं पीयूष गोयल जी जो कि वर्तमान वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वर्तमान शिक्षा मंत्री, शिक्षा मंत्री और कौशल विकास मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान जी, ये हैं धर्मेंद्र प्रधान जी जो वर्तमान में शिक्षा और कौशल विकास मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वर्तमान में बीएसएफ, बीएसएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, और इसकी, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1965 में हुई थी इसकी स्थापना, ठीक है ना। उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के महानिदेशक कौन है? तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के महानिदेशक कौन है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बीसवां क्वेश्चन है, वर्तमान सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो वर्तमान सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? कुलदीप सिंह जी, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। ये हैं कुलदीप सिंह जो C R C R P F यानी central reserve police force, central reserve police force के महानिदेशक हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1939 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इक्कीसवां क्वेश्चन है, वर्तमान में सी I S के महानिदेशक कौन हैं? तो शीलवर्धन सिंह, यानी ए ऑप्शन राइट होगा, शीलवर्धन सिंह। ये हैं शीलवर्धन सिंह जो सी I S F यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, क्या है? सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1969 में। इसका भी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बाईसवां क्वेश्चन है, वर्तमान आई टी बी पी के महानिदेशक कौन है? तो संजय अरोड़ा, संजय अरोड़ा ये हैं संजय अरोड़ा जो वर्तमान आई टी बी पी के महानिदेशक हैं। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1962 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तेईसवां क्वेश्चन है, वर्तमान एसएसबी के महानिदेशक कौन है? तो वर्तमान एसएसबी के महानिदेशक कौन है? संजय अरोड़ा जी, एडिशनल चार्ज पर। अब ठीक है ना, ये है संजय अरोड़ा जी। अब एसएसबी यानी एसएसबी की फुल फॉर्म क्या होती है? सशस्त्र सीमा बल, ठीक है ना। इसकी स्थापना हुई थी 1963 में। इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौबीसवां क्वेश्चन है, वर्तमान आईबी के महानिदेशक कौन है? ठीक है ना, तो अरविंद कुमार, यानी ए ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। ये है अरविंद कुमार जो कि आईबी के महानिदेशक हैं। आईबी यानी क्या होता है? इंटेलिजेंस ब्यूरो। इसकी स्थापना अठारह सौ सतासी में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर भी न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पच्चीसवां क्वेश्चन है, वर्तमान रॉ के महानिदेशक कौन है? तो सामंत कुमार गोयल, यानी ये ऑप्शन राइट होगा। ये है सामंत कुमार गोयल जो वर्तमान रॉ के महानिदेशक हैं। आर ए डब्ल्यू, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1968 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। रॉ की फुल फॉर्म क्या होती है? रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? छब्बीसवां क्वेश्चन है, वर्तमान सीबीआई के महानिदेशक कौन हैं? तो वर्तमान सीबीआई के महानिदेशक ए ऑप्शन राइट होगा सुबेद सुबोध कुमार जायसवाल। ये हैं सुबोध कुमार जायसवाल जो वर्तमान में सीबीआई के महानिदेशक हैं। अब सीबीआई, सीबीआई की फुल फॉर्म क्या होती है? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1963 में हुई थी इसकी स्थापना। इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। सीबीआई की फुल फॉर्म क्या होती है? Central bureau of investigation. Next question क्या है? एनडीआरएफ के प्रमुख कौन है? तो एनडीआरएफ के प्रमुख हैं अतुल कारवाल। ये ऑप्शन राइट होगा, ये है अतुल कारवाल जी। अब एनडीआरएफ इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स, क्या होती है? नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स होती है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2006 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारतीय थल सेना के अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय भारतीय थल सेना के अध्यक्ष कौन है? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे जी हैं। ये हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे जी जो भारतीय थल सेना के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? थल सेना के उपाध्यक्ष कौन हैं? तो उपाध्यक्ष हैं मनोज पांडे, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। ये है मनोज पांडे जी जो कि भारतीय थल सेना के उपाध्यक्ष के रूप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष कौन है? तो विवेक राम चौधरी, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। ये हैं विवेक राम चौधरी जो भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारतीय वायुसेना के उपाध्यक्ष कौन है? तो उपाध्यक्ष है Sandeep Singh ji, C option right होगा। ये है संदीप सिंह जी जो भारतीय वायुसेना के उपाध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारतीय नौसेना के अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय नौसेना के अध्यक्ष हैं आर हरि कुमार, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। एडमिरल आर हरि कुमार, ये हैं एडमिरल आर हरि कुमार जो भारतीय वर्तमान नौसेना के अध्यक्ष हैं। और नौसेना के उपाध्यक्ष कौन हैं? तो नौसेना के उपाध्यक्ष हैं एस एन घोरमड़े, ये हैं एस एन घोरमड़े, यानी सी ऑप्शन राइट होगा जो भारतीय नौसेना के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौंतीसवां क्वेश्चन है, भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक कौन हैं? तो कौन है? B S B S Pathania, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। ये हैं बी एस पठानिया जो भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सीमा सड़क संगठन यानी बी आर ओ, सीमा सड़क संगठन बी आर ओ के महानिदेशक कौन है? बी आर ओ यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो सीमा सड़क संगठन है, तो कौन है? राजीव चौधरी हैं, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। ये है राजीव चौधरी जो सीमा सड़क संगठन यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के महानिदेशक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1960 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? एनसीसी, एनसीसी के महानिदेशक कौन है? तो Gurbir Pal Singh, B option right होगा। ये हैं गुरबीर पाल सिंह जो एनसीसी के महानिदेशक हैं, ठीक है ना। तो एनसीसी यानी एनसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? National cadet corps. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1948 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका भी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है ना। तो आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप Critical Study से भी इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, वो अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को Subscribe कीजिए। साथ ही ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकेगा। धन्यवाद।